हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का filmy khabri में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं फिल्म gadar 2 के बारे में। इस फिल्म से जुड़ा अपडेट है, वही अपडेट हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ रोज आपके फेवरेट स्टार्स और बॉलीवुड से जुड़ी अपडेट्स लाते रहते हैं। sunny deol और ameesha patel की अपकमिंग फिल्म यानी कि gadar 2 का पहला गाना रिलीज हो गया है। मेकर्स ने 22 साल बाद ud ja kale kawa का नया वर्जन रिलीज किया है। इस गाने में एक बार फिर सनी और अमीषा की जबरदस्त केमिस्ट्री देखने को मिल रही है। गाना रिलीज होते ही फैंस फिल्म के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं। इससे पहले फिल्म के पहले पार्ट गदर में भी यही गाना था जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया था। अब इस गाने में एक बार फिर सनी और अमीषा की वही झलक नजर आ रही है जो कि 21 साल पहले रिलीज किए गाने में दिखाई गई थी। मेकर्स ने इस गाने को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, फिर से प्यार की बरसात होगी, ud ja kale kawa धुन के साथ। गदर एक प्रेम कथा साल 2001 में रिलीज हुई थी और अब 22 साल बाद फिल्म का सीक्वल आया है। फिल्म गदर में sunny deol ने तारा सिंह का रोल प्ले किया था। ameesha patel ने एक पाकिस्तानी महिला सकीना की भूमिका निभाई थी। दोनों लीड रोल में थे और ये फिल्म गदर बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हिट साबित हुई थी और इसने sunny deol को एक टॉप के एक्टर के रूप में पूरे बॉलीवुड में एक पहचान दे दी थी। अब वहीं 22 साल बाद इस फिल्म का सीक्वल यानी कि gadar 2 रिलीज होने जा रही है। रिलीज डेट की बात करें तो ये फिल्म 11 अगस्त को रिलीज होने वाली है और इस बार फिल्म में सनी, अमीषा के साथ utkarsh sharma, सिमरत कौर, लव सिन्हा, मनीष वाधवा और गौरव चोपड़ा भी लीड रोल में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म की स्टोरी लाइन की बात करें तो जैसे कि आपने पहली गदर में देखा था कि तारा अपनी सकीना को लेने के लिए पाकिस्तान जाता है और इस बार तारा अपने बेटे यानी कि जीते को लेने के लिए पाकिस्तान जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में तो केवल इतना ही। अब आप हमें बताइए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म gadar 2 के लिए और आपको क्या लगता है कि ये फिल्म एक बार फिर से ब्लॉकबस्टर साबित हो पाएगी या फिर नहीं। हमें जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल filmy khabri को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।